नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी पार्टियां पूरी तरह से बैक फुट पर नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से लोकसभा चुनाव की राहें उनके लिए आसान नहीं होने जा रही हैं। अब एक ऐसा खुलासा हुआ है विपक्षी पार्टी कांग्रेस को लेकर, जिसको सुनने के बाद आपके पैरों के नीचे से भी जमीन खिसक जाएगी। जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे विपक्षी पार्टियों की टेंशन बढ़ती जा रही है। लेकिन जो खुलासा अब हुआ है उसके बाद विपक्षी पार्टियों में हड़कंप मचा हुआ है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। RTI के खुलासे से मचा हड़कंप, विपक्षी पार्टियों में भयंकर घमासान, कांग्रेस को लेकर हुआ बड़ा खुलासा। क्या चुनाव से पहले होगा बड़ा खेल? लोकसभा चुनाव से पहले तमिलनाडु में Katchatheevu द्वीप का मुद्दा एक बार फिर गरमाया है। इस द्वीप को साल 1974 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने एक समझौते के चलते श्रीलंका को दे दिया था। अब इस द्वीप से संबंधित जानकारी और दस्तावेज तमिलनाडु के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष Annamalai ने RTI के जरिए इकट्ठा किए हैं। इस RTI से पता चलता है कि ये द्वीप भारत के अधीन आता था और इसके हम पर सबूत भी थे, लेकिन फिर भी इंदिरा गांधी ने इसे श्रीलंका को दे दिया। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक तमिलनाडु में भाजपा अध्यक्ष के Annamalai ने RTI के जरिए इस द्वीप को सौंपे जाने वाले दस्तावेज हासिल किए हैं। दस्तावेजों के हिसाब से ये द्वीप भारत से 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और इसका आकार 1.9 वर्ग किलोमीटर का है। ज्वालामुखी होने के कारण इस पर कोई राहत नहीं है, लेकिन यहाँ एक चर्च है और इसके अलावा इसका इस्तेमाल मछुआरे किया करते थे। भारत की आजादी के बाद से ही श्रीलंका यानी तब का सिलोन इस पर अपने दावे करता था। 1955 में उनकी नौसेना ने इस द्वीप पर युद्ध अभ्यास किया, वहीं भारतीय नौसेना को युद्ध अभ्यास करने से रोका गया। बताया जाता है कि श्रीलंका को ये द्वीप जाने से पहले ही पूर्व पीएम नेहरू संसद में कह चुके थे कि उन्हें इस द्वीप का विवाद संसद में नहीं सुनना है, इसलिए अगर कभी भी ऐसा कोई विवाद होगा तो वो इसे छोड़ने में कोई विचार नहीं करेंगे। उनके इस कथन को उस समय के कॉमनवेल्थ सेक्रेटरी गुंदेविया ने नोट किया और बाद में उसे संसद की इनफॉर्मल कंसल्टेटिव कमेटी के पास बैकग्राउंड की तरह शेयर किया गया। इस द्वीप को लेकर मौजूदा जानकारी भी बताती है कि 17वीं शताब्दी तक ये द्वीप मदुरई के राजा रामनाथ की जिम्मेदारी के अधीन था। बाद में ब्रिटिश हुकूमत के दौरान ये मद्रास प्रेसिडेंसी के अधीन आ गया।
शुरू में इस द्वीप का इस्तेमाल मछुआरे किया करते थे, लेकिन उस समय भी सिलोन के साथ इस द्वीप को लेकर तनाव रहता था। बाद में दोनों देशों के बीच बैठक हुई। जानकारी के मुताबिक एक बैठक कोलंबो में की गई और फिर दूसरी नई दिल्ली में। इसके बाद 1974 में इंदिरा गांधी ने सहमति से ये द्वीप श्रीलंका को दे दिया, बावजूद इसके कि भारत के पास इस द्वीप को लेकर कई सबूत थे। इसमें राजा रामनाथ का भी जिक्र था। वहीं श्रीलंका के पास कोई दावा नहीं था, फिर भी ये द्वीप उन्हें मिला। अजीब बात तो ये है कि श्रीलंका को ये द्वीप देने के लिए विदेश सचिव द्वारा ये तक कहा गया कि इस द्वीप पर श्रीलंका का दावा मजबूत है। RTI के मुताबिक ऐसा दिखाया गया कि ये द्वीप जफनापट्टनम का हिस्सा है। वहीं भारत की सर्वे टीम स्वीकार करती है कि उन्होंने ये नहीं बताया था कि रामनद के राजा के पास इसका ओरिजिनल टाइटल था। जब बाद में ये द्वीप श्रीलंका को सौंप दिया गया तो इसके साथ कुछ समझौते हुए। इन समझौतों में शुरू में कहा गया कि मछुआरे अपने काम के लिए इस द्वीप का इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके अलावा इस द्वीप पर चर्च में भारतीय बिना वीजा के आ जा सकेंगे। लेकिन बाद में 1976 में हुआ एक और समझौते में कहा गया कि भारतीय मछुआरे मछली पकड़ने वाले जहाज को लेकर श्रीलंका के एक्सक्लूसिव इकोनॉमी जोन में नहीं जा सकते। इस समझौते के बाद इस द्वीप का विवाद काफी भड़का था। तत्कालीन मुख्यमंत्री करुणानिधि ने इसका खूब विरोध किया था।
1991 में तो तमिलनाडु की विधानसभा में इस द्वीप को भारत में मिलाने का प्रस्ताव भी पास किया गया। 2008 में जयललिता ने सर्वोच्च न्यायालय में सवाल उठाया था कि बिना संविधान संशोधन के भारत सरकार ने अपने द्वीप को किसी और देश को कैसे सौंप दिया।
2011 में उन्होंने इसे लेकर विधानसभा में एक प्रस्ताव भी पारित करवाया, मगर अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने 2014 में कहा कि ये द्वीप श्रीलंका को दे दिया गया है और इसे अगर लेना है तो युद्ध लड़ने के अलावा दूसरा कोई चारा नहीं है। इसके अलावा पीएम मोदी ने भी इस द्वीप का मुद्दा संसद में 2023 में उठाया था। उन्होंने अविश्वास प्रस्ताव पर बोलते हुए कहा था, ये जो लोग बाहर गए हैं उनसे पूछिए कि Katchatheevu द्वीप क्या है और ये Katchatheevu कहाँ है, जरा उनसे पूछिए। इतनी बड़ी-बड़ी बातें करके देश को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं और ये डीएमके वाले, उनकी सरकार, उनके मुख्यमंत्री मुझे आज भी चिट्ठी लिखते हैं कि मोदी जी Katchatheevu द्वीप को वापस लाइए। ये Katchatheevu है क्या, किसने किया? तमिलनाडु से आगे श्रीलंका से पहले एक टापू किसने किसी दूसरे देश को दिया था, कब दिया था? क्या ये भारत माता नहीं थी वहां?
क्या वो मां भारती का अंग नहीं था? इसको भी आपने तोड़ा। और कौन था उस समय? श्रीमती इंदिरा गांधी के नेतृत्व में हुआ था ये। कांग्रेस का इतिहास मां भारती को छिन्न भिन्न करने का रहा है। Katchatheevu द्वीप को लेकर RTI में खुलासा हुआ है कि इंदिरा गांधी ने एक समझौते के तहत इसे श्रीलंका को सौंप दिया था। हालांकि RTI के खुलासे के बाद अब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने प्रतिक्रिया दी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कांग्रेस की आलोचना की है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और इंदिरा गांधी दोनों को इस पर कोई पछतावा नहीं है। शाह ने कहा कि कांग्रेस केवल देश को विभाजित करना या तोड़ना चाहती है। इतना ही नहीं, अभी हाल ही में चुनावी प्रक्रिया में बड़े पैमाने पर कैश के इस्तेमाल के कारण कांग्रेस ने 2018 से 2019 में आयकर छूट खो दी थी। सूत्रों ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा कि पार्टी से 135 करोड़ रुपए की टैक्स वसूली आयकर कानून के प्रावधानों के अनुसार है। सूत्रों ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा कि पार्टी से 135 करोड़ रुपए की टैक्स वसूली आयकर कानून के प्रावधानों के अनुरूप है। सूत्रों ने कहा कि विशेष रूप से अप्रैल 2019 में तलाशी अभियानों के दौरान इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने जो आपत्तिजनक सामग्री जब्त की, उसके आधार पर चुनावी प्रक्रिया में नकदी के व्यापक इस्तेमाल का पता चला। उन्होंने बताया कि ऐसे में पार्टी के आकलन को 7 सालों यानी कि आकलन वर्ष 2014 से 15 और 2020 से 21 तक के लिए फिर से खोला गया था। सूत्रों ने कहा कि आकलन के बाद 2021 में कांग्रेस पार्टी से टैक्स की मांग की गई और उन्हें भुगतान करने के लिए कई बार पत्र भेजे गए। कार्रवाई के दौरान निर्धारिती यानी कांग्रेस पार्टी द्वारा दायर स्थगन याचिका को खारिज कर दिया गया था। इसके बाद आकलन आदेश के 33 महीने और आयकर आयुक्त अपील के आदेश के 10 महीने बाद भी जब निर्धारिती ने मांग को नहीं चुकाया तो आयकर अधिनियम की धारा 226(3 के तहत वसूली की कार्रवाई शुरू की गई। ऐसे में कानून के प्रावधानों के अनुसार लगभग 135 करोड़ रुपए की बकाया मांग की वसूली कार्रवाई शुरू की गई। इस कार्रवाई पर रोक लगाने की मांग करने वाली याचिका आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण यानी कि ITAT और दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया था। सूत्रों ने बताया कि इसके बाद आयकर कानून 1961 के प्रावधानों के अनुसार 135 करोड़ रुपए की वसूली की गई है। इससे पहले कांग्रेस ने शुक्रवार को कहा कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले आयकर विभाग ने 5 अलग-अलग वित्त सालों के कर रिटर्न में कथित विसंगतियों के लिए अठारह सौ तेईस शून्य आठ करोड़ रुपए के भुगतान के नए नोटिस उसे जारी किए हैं, लेकिन उसने भारतीय जनता पार्टी को लेकर आंखें बंद कर ली हैं, जबकि उस पर 4600 करोड़ रुपए का जुर्माना बनता है। कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश ने ये दावा भी किया कि लोकसभा चुनाव से पहले कर आतंकवाद यानी कि टैक्स टेररिज्म के जरिए विपक्ष पर हमला किया जा रहा है। पार्टी के कोषाध्यक्ष अजय माकन ने आरोप लगाया कि जिन मापदंडों के आधार पर कांग्रेस को जुर्माने के नोटिस दिए गए, उन्हीं के आधार पर भारतीय जनता पार्टी से 4600 करोड़ रुपए से अधिक के भुगतान की मांग करनी चाहिए। यानी कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पूरी तरह से बेनकाब होती हुई नजर आ रही है और एक-एक करके सारे राजों से पर्दा हट रहा है। आपका क्या मानना है कमेंट करके हमें जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।